A big hello to everyone, welcome back dear learner. I hope आप सभी ने एक अच्छे तरीके से जो एमसीक्यू सेशन था important tourist destination of Jammu and Kashmir union territory, उसके ऊपर आपने अच्छे तरीके से अटेंड करके अपने अच्छे स्कोर को गेन करा होगा। आप एक बार अपने स्कोर को कमेंट सेक्शन के अंदर रख दें ताकि हमें भी ये पता लग पाए और ख़ासकर मुझे पता लग पाए, ताकि मैं आपके स्कोर को एनालाइज करके आपके ऊपर और ज़्यादा मीन्स मेहनत करने की कोशिश करूं, ताकि मैं और आपको एक ईजीएस्ट वे में पढ़ाने की कोशिश करूं। डियर लर्नर, जैसे हमने इंपॉर्टेंट करेंसीज की सीरीज को शुरू करा है, तो आज की इस लेक्चर के अंदर छोटी सी लेक्चर है, आप ज़रूर 10 से 15 मिनट इस लेक्चर को अटेंड करें ताकि आपको इसका बेनिफिट अच्छा मिल पाए। और डेफिनेटली आपको टिप्स और ट्रिक्स से जिस तरीके से आपने आज से पहले 3 लेक्चर को जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे सीरीज यानी यहाँ पे करेंसी की सीरीज पे बनाई गई है, उनको आपने अच्छे तरीके से अटेंड करा है। आप आज भी इसी को उसी तरीके से अटेंड करें। अभी से पहले हमने रुपी करेंसी के बारे में देखा, दिनार के बारे में देखा, उसके बाद डॉलर के बारे में देखा। तो आज यहाँ पे Part-4 के अंदर हम पाउंड करेंसी के बारे में देखेंगे, उनकी कैपिटल देखेंगे और कौन से कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करते हैं वो भी हम देखेंगे। और लास्ट पे मैं आपको या उसके बीच मिडल में आपको ये भी बताऊंगा कि एक जो पाउंड स्टर्लिंग है इसकी जो इंडियन रुपी की वैल्यू कितने बराबर है, यानी कितने इंडियन रुपी एक पाउंड के बराबर होते हैं, तो उनकी भी बात करेंगे। और मैं आपको इतने टिप्स और ट्रिक्स के साथ समझाने वाला हूं कि आप कभी भी आपकी ये लेक्चर यूजलेस नहीं होगी। जी हाँ, यूजलेस आज आप इस लेक्चर का आपका मेन बान होगा, मेन ब्रह्मास्त्र होगा। इसीलिए try to make it you know just productive, useful बनाए, यूजलेस नहीं बनाए। तो आज यहाँ पे पाउंड की डिफिकल्टी को हम यूजलेस बनाएंगे और पाउंड को अपने लिए यूजफुल बनाएंगे। तो without delay let's get started. आज हमारे पास पाउंड करेंसी है, बहुत ज़्यादा कंट्रीज़ की यहाँ पे पाउंड करेंसी है, उनकी बात करेंगे। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया कि हम उन्हीं कंट्रीज़ की ज़्यादा डिस्कशन करेंगे जो एक एफिलेटेड है, यानी जो करंट अफेयर्स के अंदर आपको देखने को मिलती है, या फिर upsc, JKPSC, आरएएस या किसी भी स्टेट लेवल का कोई एग्जाम क्यों ना हो, तो उसके अंदर अगर आप पूछी जाती है तो उन्हीं कंट्रीज़ के बारे में मैं आपको एक ट्रिक देने वाला हूं जो ज़्यादातर लाइमलाइट में रहती हैं, ज़्यादातर करंट अफेयर्स के अंदर रहती है, उन्हीं के ऊपर बात करें। फिर से मैं आपको एक बार बता दूं, आज हम पाउंड के बारे में देखने वाले हैं और आई होप डियर लर्नर आप एक बहुत ही माइंडसेट के साथ, अच्छे माइंड के सेट के साथ आप यहाँ पे इसको अटेंड करने वाले हैं। अगर मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो पाउंड है इसका पूरा नाम पाउंड स्टर्लिंग के नाम से ये जाना जाता है। अगर बताऊं ये ओल्डेस्ट करेंसी है, यानी यहाँ पे इसको ओल्डेस्ट करेंसी माना जाता है। देखो मैं आपको एक बात बताऊं, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आप सभी को बतानी ज़रूरी है।
क्योंकि जो एक पाउंड कीमत होती थी, यानी एक पाउंड की जो कीमत होती थी, अगर बात करें 980 980 एडी के आसपास, अगर बात करें 900 एडी के आसपास जो एक पाउंड था, तो इससे तब वहाँ पे वहाँ के जो लोग थे लगभग 15 कैटल्स को खरीद सकते थे। जी हाँ, 15 कैटल्स को सिर्फ एक पाउंड से खरीदा जाता है। और आप सभी को पता जो पाउंड है वो एक वेट का यहाँ पे यूनिट भी होता है, तो इस तरीके से भी आपको ये समझना है, तो उसकी भी बात करते ही कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे ज़्यादातर बात करें, ये ज़्यादातर अगर पीछे अगर आप बात करें पास्ट टाइम की बात करें तो ज़्यादातर आपको ये यूरोप कंटिनेंट के अंदर आपको देखने को मिलता है, लेकिन अब एशिया के अंदर भी पाउंड का इस्तेमाल होता है। कौन कौन सी एशिया की ऐसी कंट्री है जिनके अंदर पाउंड है, उनकी भी बात करेंगे। उसके बाद अगर आप बात करें जो जो करेंसी पाउंड है, इसका अगर आप लेटिन वर्ड पता करें कहाँ से निकली तो लिब्रा, तो इसका ऑफिशियल नेम भी लिब्रा ही है, तो ये भी आप इस बात को अच्छे तरीके से ध्यान रखें। अब यहाँ पे ये जो लिब्रा ये क्या रेफर करता है, वेट या बैलेंस को यहाँ पे रेफर करता है। मैंने आपको पहले बताया कि वेट का एक यूनिट होता है, पाउंड होता है। अगर बात करें 300 साल पहले की बात करें, जो बैंक ऑफ इंग्लैंड था तो उसने ये अथॉरिटी दी थी ताकि वो पाउंड के जो बैंक नोट्स थे उनको इशू कर पाए, यानी पाउंड जो नोट्स हैं पाउंड के, जैसे रुपी के नोट्स होते हैं 10 के, 5 के, 20 के, 100, 200, 500, तो इसी तरीके से यहाँ पे जो बैंक ऑफ इंग्लैंड था जो लगभग आज से 300 साल पहले यहाँ पे इस्टेब्लिश हुआ था, तो उन्होंने यहाँ पे इसको परमिशन दी थी, उस बैंक को परमिशन मिली थी ताकि वो पाउंड के जो नोट्स हैं उनको वो वहाँ पे क्या कर पाए, इशू कर पाए। उसके बाद यहाँ पे इन नोट्स के अंदर अभी तक बहुत ज़्यादा चेंजिंग आई है, आपको बहुत ज़्यादा चेंजिंग देखने को भी मिलेगी। लेकिन आज हम यहाँ पे टिप्स और ट्रिक्स पढ़ रहे हैं, लेकिन इसीलिए मैंने आपके लिए कुछ थोड़ा सा नॉलेज इसके रिलेटेड लाया ताकि आप पाउंड के बारे में अच्छे तरीके से जान पाएँ। उसके बाद बात करें जो फर्स्ट पाउंड कॉइन था, यानी जो पहला जैसे इंडियन कॉइन है, जो रुपी कॉइन है, उसी तरीके से जो फर्स्ट पाउंड कॉइन था वो तब तक कब तक नहीं आया था, जो 1489 तक अभी तक वो अपीयर नहीं हुआ था, यानी सामने नहीं आया था। अगर बात करें उस टाइम पे राज किसका था, जो हेनरी सिक्स थे, तो वहाँ पे उनका यहाँ पे रूल था, सॉरी हेनरी सेवन यहाँ पे जो थे, तो उस टाइम वो राज करते थे। कब की बात है ये, 1489 एडी की बात है। उसके बाद बात करें जो पाउंड के जो नोट्स थे, जो पाउंड करेंसी के जो नोट्स बने थे वो यहाँ पे इंग्लैंड के अंदर शॉर्टली कब यहाँ पे सर्कुलेट करे गए थे, क्योंकि बैंक ऑफ इंग्लैंड अगर बात करें कब, तो 1694 के अंदर यहाँ पे ये इशू अथॉरिटी मिली थी कि वो जो पाउंड के नोट्स हैं उनको यहाँ पे सर्कुलेट कर पाए। तो पहली बार ये फाउंडेशन कब हुई थी बैंक ऑफ इंग्लैंड की, 1694 की हुई थी। तो उसी के बाद यहाँ पे ये जो बैंक नोट्स थे पाउंड के उनको सर्कुलेट किया गया था। अगर बात करें ये पहले ओरिजिनली हैंड रिटन नोट्स हुआ करते थे, जो नोट नोट बनते थे, यानी जो पैसे वाले नोट बनते थे 100, 200, 500 के, जिस तरीके से हमारी इंडियन रुपी के अंदर है उसी तरीके से वो वहाँ पे हैंड रिटन से बनाए जाते थे। अगर बात करें जो पाउंड जो फंक्शन करता था, एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम के साथ इनको बनाया जाता था। अगर बात करें शेलिंग्स एंड पेनीज यहाँ पे बनाई जाती थी और यहाँ पे डेसिमल सिस्टम के अंदर भी इसको रखा जाता था। तो ये बात 1971 तक ये बात चली।
उसके बाद बात करें सिक्सटी सिक्सटी की बात करें, जो कॉइन था minting was mechanised in features and उसकी जो डिज़ाइन थी उसके अंदर चेंज करा गया, उसकी लेटरिंग जो वर्ड्स थे उसको चेंज करा गया और इसको एक नए तरीके से मनी क्लिपिंग के हिसाब से उसको एक इंट्रोड्यूस करवाया गया। इट मीन्स उसको नई डिज़ाइन के अंदर इसको लाया गया, जो पहले वाली डिज़ाइन थी उसको वहाँ पे कैंसिल कर दिया, एरेडिकेट कर दिया, नकार दिया। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं जो पाउंड स्टीर्लिंग है तो वो एक इंडिपेंडेंट करेंसी भी मानी जाती है। देखो यहाँ पे एक लाइन लिखी है, जो pound sterling has survived as an independent currency, तो उसने एक इंडिपेंडेंट करेंसी की तरह भी सर्वाइव करा है। While most of the rest of Europe की बात करें अडॉप्टेड द यूरो, क्योंकि पहले यहाँ पे जितनी भी यूरोपियन कंट्रीज थी उनके अंदर आपको पाउंड करेंसी ही देखने को मिलती थी, लेकिन अब मोस्ट ऑफ जो कंट्रीज हैं यूरोप की उन्होंने यूरो करेंसी को अडॉप्ट कर दिया है, क्योंकि वो एक सिंगल करेंसी के तरीके से वहाँ पे अब यूरोप के अंदर यूज़ हो रही है। अगर बात करें ये beginning of twenty first century में ही इसको यूज़ किया गया है और यहाँ पे जो पाउंड स्टर्लिंग है तो उसको भी यहाँ पे अच्छी मान्यता मिली है, लेकिन अगर आप बात करें एट प्रेजेंट टाइम की बात करें तो यूरो यहाँ पे यूरोपियन के अंदर ज़्यादा है। उसके बाद बात करें जो पाउंड स्कॉट्स हैं, इसकी बात करें जो 1707 तक यहाँ पे एग्जिस्टेड थे, थे उसके बाद यूनियन एक्ट क्रिएट एक हुआ था जिसके अंदर एक नया मॉनेटरी सिस्टम हुआ था जो कंप्लीटली बेस्ड यहाँ पे जो साउथ पाउंड थे तो उनके ऊपर बेस्ड था, जो यहाँ पे स्कॉटिश बॉर्डर यानी यहाँ पे आपको साउथ सूडान के अंदर या सूडान रीजन के अंदर या स्कॉटलैंड के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद जो बैंक ऑफ स्कॉटलैंड था, देखो ये भी इंपॉर्टेंट बात, जो बैंक ऑफ इंग्लैंड कब क्रिएट हुआ था 1600, मैंने आपको अभी बताया कि जो 1664 था तो उसके अंदर यहाँ पे बैंक वो क्रिएट हुआ था। उसी तरीके से 1695 के अंदर जो स्कॉटलैंड का बैंक था वो क्रिएट हुआ था। तो ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। अगर आप वर्ल्ड हिस्ट्री की बात करें, जो बैंक ऑफ स्कॉटलैंड था वो 1695 के अंदर क्रिएट हुआ था। उसी तरीके से बैंक ऑफ इंग्लैंड अभी मैंने आपको पढ़ाया। It survive today is the part of H B O S. तो ये यहाँ पे आज जो स्कॉटलैंड का बैंक है ये अभी किसका पार्ट है? पार्ट है एच बी ओ एस का पार्ट है। आगे बात करें, ये एक सब्सिडरी है, अगर बात करें ये किस तरीके से लॉयड्स बैंकिंग ग्रुप के साथ इसकी एक सब्सिडी है, इसके साथ काम कर रहा है, जो यहाँ पे अब कंप्लीटली बेस्ड कहाँ पे, जो ईडन गार्डन है वहाँ पे इस, ये बेस है। उसके बाद इसकी और बात करें जो करेंसी है उसका सिंबल आपको इस प्रकार मिलेगा। तो नीचे भी मैंने आपको यहाँ पे बताया एक उल्टा एल तरीके से आप इसको बना सकते हैं और इसकी करेंसी इस तरीके से आपको यहाँ पे इसका सिंबल आपको देखने को मिलेगा। तो ये एक स्टाइलाइज्ड रिप्रेजेंटेशन है, जो ब्लैक लेटर है एल उस तरीके से यहाँ पे बताती है और इसके बीच में स्टैंडिंग फॉर लिब्रा, और लिब्रा का मतलब पाउंड होता है और पाउंड का मतलब वेट या बैलेंस होता है, तो ये भी आप बात याद रखें। अगर इसके ऑफिशियल नेम की बात करें तो इसको लीरा के नाम से भी जाना जाता है, ऑफिशियल नेम की बात करें। डियर लर्नर, मैंने आपको पिछले लेक्चर के अंदर डॉलर के बारे में बताया था, लेकिन वहां पे मैं मिस कर गया था कि एक डॉलर इंडियन कितने इंडियन रुपी के बराबर है, तो आज मैं इसके बारे में बताऊंगा। ये भी आपको साथ साथ बता रहा हूं कि एक जो यहाँ पे बात किसकी कर रहे हैं, यहाँ पे हम बात करें यहाँ पे पाउंड की, तो वो कितने इंडियन रुपी के बराबर है। पहले बात करें एक पाउंड स्टर्लिंग कितने इंडियन रुपी के बराबर है, तो अच्छा खासा यहाँ पे मार्जिन आपको देखने को मिलेगा। 102.73 इंडियन रुपी लगा के केवल आप एक पाउंड की जो एक पाउंड स्टर्लिंग है उसकी वैल्यू बना सकते हैं। It means one pound sterling is equal to 102.73 Indian rupee. अगर उसी तरीके से आप यूनाइटेड स्टेट के डॉलर की बात करें, one United State dollars equal to यानी वन यूनाइटेड डॉलर स्टे इक्वल्स, अगर आप बात करें यूएसए के डॉलर की बात करें तो वो एक डॉलर यहाँ पे 72.70 इंडियन रुपी के बराबर है। तो आप ही देख सकते हैं कितना यहाँ पे आपको मार्जिन देखने को मिल रहा है, बहुत ज़्यादा आपको मार्जिन देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे पाउंड की जो यहाँ पे सिंबल है इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे। मैं आपको इसके नोट्स भी बताऊंगा ताकि आपको नोट के ऊपर भी देख के आपको पता लग पाए। तो देखो यहाँ पे जो पाउंड की करेंसी है तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इस तरीके से आपको यहाँ पे पाउंड के बारे में आपको जानने को मिल रहा है। देखो पाँच का नोट आ गया, दस का, बीस का या पचास का, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब डियर लर्नर, मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये यूजलेस नहीं होने वाली आप सभी के लिए लेक्चर। तो आज इस लेक्चर की यानी पाउंड की अगर आपको करेंसी जाननी है तो आपको यूजलेस अच्छे तरीके से माइंड में रखना है। मैं हर एक लेक्चर के अंदर आपको बता रहा हूं कि जो कैपिटल लेटर है वही यहाँ पे कंट्री के नेम को बताएगा, जो स्मॉल लेटर है वो यहाँ पे कंट्री के नेम को नहीं बता रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे यू से कौन सी कंट्री का नाम बनता है, एस से कौन सी कंट्री का बनता है, एल से कौन सी, ई और डबल एस से कौन कौन सी कंट्रीज के नाम बनते हैं, उन सभी को हम यहाँ पे देखने वाले हैं। और कौन से कंटिनेंट के अंदर लाई करती है, इनकी कैपिटल क्या है, उन सभी को हम देखने वाले हैं। उसके बाद एक ज्योग्राफिकल वर्ल्ड मैप के अंदर भी देखने वाले हैं कि कौन से रीजन में अगर आपको वर्ल्ड मैप के अंदर ये कंट्रीज ढूंढनी हो तो उसके अंदर भी आपको थोड़ी हेल्प मिल जाएगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आप ट्रिक को लिख ले यू एस ई। तो देखो स्मॉल ई नहीं लिखा मैंने, क्यों? क्योंकि ये यहाँ पे कंट्री को नहीं बता रहा था। U S L E double useless. तो यहाँ पे यू किसके लिए स्टैंड कर रहा है? यूनाइटेड किंगडम के लिए, जिसकी कैपिटल यहाँ पे आपको लंदन देखने को मिलेगी। अब लंदन यहाँ पे इंग्लैंड के अंदर भी है, इंग्लैंड को ही कहा जाता है यानी यूनाइटेड किंगडम। इस तरीके से आपको लंदन इसकी कैपिटल दिखेगी जो यूरोप कंटिनेंट के अंदर लाई करता है। उसके बाद एस यहाँ पे सीरिया के लिए स्टैंड करता है, तो ये भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट जानना है। जैसे you United kingdom, उसी तरीके से एस यहाँ पे सीरिया के लिए यहाँ पे बता रहा है। उसके बाद सीरिया की अगर आप कैपिटल की बात करें तो दमस्क, दमस्क यहाँ पे इसकी कैपिटल है। इसकी अगर बात करें कौन से कंटिनेंट के अंदर यहाँ पे लाई करती है, जो दमस्कस यानी यहाँ पे सीरिया की जो कैपिटल है वो एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर है। अगर बात करें सीरिया यहाँ पे एशिया कॉन्टिनेंट की बात करें, उसके बाद लेबनान की बात करें तो इसकी जो कैपिटल है वो बैरूट है। तो अगर इसकी अगर आप बात करें कौन से कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करती है तो ये भी यहाँ पे एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर ही लाई करती है।
उसके बाद बात करें यहाँ पे इजिप्ट की बात करें तो इजिप्ट यहाँ पे इसकी क्वैरो यहाँ, यहाँ पे कैपिटल है। Where is the capital of Egypt? यहाँ पे क्यारो इसकी कैपिटल है जो एशिया कंटिनेंट के अंदर ही लाई करती है। तो आपको यहाँ पे मुझे बताना है कि जो इजिप्ट है वो यहाँ पे एशिया के अंदर नहीं लाई करता, ये अफ्रीका के अंदर लाई है। तो इसको आप थोड़ा करेक्ट कर दें, ये यहाँ पे अफ्रीका के अंदर लाई करता है, इजिप्ट यहाँ पे अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करता है। उसके बाद अगर आप बात करें ऐसे यहाँ पे सूडान के लिए यहाँ पे बता था, देखो मैं आपको बता दूं यहाँ पे दो सूडान है, एक सूडान है दूसरा साउथ सूडान है, तो उसकी भी बात करेंगे। अगर आप बात करें सूडान की, इसकी कैपिटल खर्तूम यहाँ पे इसकी कैपिटल है जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर ही लाई करता है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप साउथ सूडान की बात करें, इसकी कैपिटल जूबा है, तो यहाँ पे ये भी अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करता है। तो देखो U S L E double S useless यहाँ पे नहीं बनी लेक्चर आपके लिए, क्योंकि इस यूजलेस वर्ड से आपको यहाँ पे पाउंड कौन कौन सी कंट्री की करेंसी है ये आपको जानने को मिला। साथ में आपने कैपिटल देखी, कॉन्टिनेंट देखा, कौन से कॉन्टिनेंट के अंदर ये लाई करती हैं। अब आपको एक जियोग्राफिकल तरीके से भी बताता हूँ मैं कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी कंट्री यहाँ पे लाई करती है। तो सबसे पहले अगर आप बात करें यूनाइटेड किंगडम की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा स्कॉटलैंड के साथ ही आप अगर आप बात करें नॉर्थ सी की बात करें या फिर इंग्लिश चैनल, आपको एक अच्छा चैनल हिस्ट्री भी आपकी बात होगी तो वहाँ पे आपको इंग्लिश चैनल के साथ आपको मिलेगा। आयरलैंड भी यहाँ पे आस पास में ही है और अटलांटिक ओशन के पास में ही आपको यहाँ पे मिलेगा और स्कॉटलैंड इसकी पड़ोसी कंट्री है। नीदरलैंड भी यहीं पे है, बेल्जियम भी यहीं पे आपको, फ्रांस भी यहीं पे आपको देखने को मिलेगा। अगर आप बात करें तो यहाँ पे जो सेल्टिक सी है या फिर इंग्लिश चैनल है, नॉर्थ सी है, तो इस तरीके से आप इसको वर्ल्ड मैप के अंदर ढूंढ सकते हैं। और ये यहाँ पे यूरोप कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करता है। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे सीरिया की बात करें तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे आपको सूडान देखने को मिल रहा है, तो सूडान यहाँ पे, यहाँ पे लाई करता है। अब बात करें सूडान यहाँ पे कौन से कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करता है, तो ये भी अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर है। उसके बाद आपको यहाँ पे सीरिया देखने देख, इस साइड आपको इराक के साथ साथ ही आपको सीरिया देखने को मिलेगी और सीरिया यहाँ पे एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करती है। तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। और उसके बाद इजिप्ट भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जो इजिप्ट है वो भी अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर ही लाई करता है। तो सूडान, इजिप्ट और साउथ सूडान आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर ही देखने को मिलेंगे। उसके बाद अगर आप अच्छे तरीके से बात करें और अच्छे तरीके से देखते हैं, जो साउथ सूडान है आपको यहाँ पे इस रीजन में आपको देखने को मिलेगा। और आपको पता है जो लेक विक्टोरिया है तो इसकी भी एक मान्यता है, क्यों ये मानी जाती है लेक विक्टोरिया, किसके लिए ये मानी जाती है, डीपेस्ट लेक है या फ्रेश वाटर लेक है, तो आप मुझे ये भी बताएं, जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर लाई करती है। तो यहाँ पे आपको साउथ सूडान देखने को मिलेगा। तो मेडिटेरियन, मेडिटेरियन सी भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से गुजरा है, इक्वेटर यहाँ से गुजरा है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन यहाँ से आपको गुजरता हुआ दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे बात करें लेबनान की बात करें तो सीरिया के साथ ही आपको यहाँ पे इस तरीके से मेडिटेरियन सी के साथ में आपको यहाँ पे लेबनान देखने को मिलेगा। देखो यहाँ पे मेडिटेरियन सी यहाँ पे आए तो इस साइड पे आपको यहाँ पे जो लेबनान है वो देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं, अब इजिप्ट की बात करें, मैंने पहले बता दिया मेडिटेरियन सी इसके साथ लगता हुआ है, ये आ गया आपका रेड सी आ गया जो इंग्लिश चैनल के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे ये जो इंग्लिश चैनल है उसके साथ में आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर आपको इजिप्ट देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप सभी के लिए आज की ये जो लेक्चर पाउंड के ऊपर थी, I hope आप सभी ने अच्छा तरीके से बेनिफिट उठाया होगा। छोटी से टाइम के अंदर आपने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक को सीखा, उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देखे कि जो इंग्लैंड बैंक था वो कब इस्टेब्लिश हुआ था, स्कॉटलैंड बैंक कब इस्टेब्लिश हुआ था, पाउंड को कैसे बनाया गया था, एक पाउंड कितने बराबर होता है। उसके बाद ट्रिक मैंने आपको दी और इसकी कैपिटल बताई, कॉन्टिनेंट बताया, मैप बताया। तो ये वीडियो कुल मिला के आपके लिए यूज़फुल थी, यूजलेस नहीं थी। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर, लेक्चर के अंदर आपकी यूजलेस की ट्रिक काम आई। इसीलिए अपने टाइम को यूजलेस ना बनाएं, यूजफुल बनाएं। Use your time before you lose your time. तो बहुत अच्छा एक ये कोट है, लाइन है कि अपने टाइम को यूज़ करो ताकि ऐसा ना हो कि आप अपने टाइम को लूज़ कर दो। सो अगेन मैं आपको कह रहा हूँ, use your time before you lose your time. Thank you very much. जय हिंद।